हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn with Revant. दोस्तों, यदि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, उनके सैलरी स्ट्रक्चर्स या प्रमोशन के बारे में जानना चाहते हैं, या फिर आप गवर्नमेंट की रिसेंट जो वैकेंसीज आती हैं उनके बारे में जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी दबा लीजिएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जुलाई 2021 से सरकारी कर्मचारियों का Transport Allowance, जिसे आप TPTA कहते हैं या परिवहन भत्ता कहते हैं, वो कितना बढ़ेगा। जैसा कि आपको पता है, जुलाई 2021 से काफ़ी भत्ते बढ़ेंगे, काफ़ी अलाउंसेज में हाइक होगा। तो मैं ये सीरीज़ ऑफ वीडियोस लेके आऊँगा, तीन चार वीडियोस में आपको बताऊंगा कौन-कौन से अलाउंसेज बढ़ेंगे। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Transport Allowance से, यानी Transport Allowance या फिर परिवहन भत्ता 2021 जुलाई से कितना बढ़ेगा। तो Transport Allowance को हम जानेंगे दो कैटेगरीज में। पहली कैटेगरी में हम जानेंगे ए वन या फिर ए सिटीज़, दूसरी है अदर सिटीज़। जैसा कि आपको पता है, मैंने Transport Allowance पे ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। तो जो Transport Allowance है वो दो सिटीज़ के बेसिस पे दिया जाता है, कौन व्यक्ति ए वन ए सिटीज़ में रहता है और कौन व्यक्ति अदर सिटीज़ में रहता है। और यदि आपने मेरा पुराना वाला वीडियो नहीं देखा है ए वन ए सिटीज़ और अदर सिटीज़ वाला, जिसमें मैंने Transport Allowance पूरा अच्छे तरीके से समझा रखा है, तो ऊपर राइट साइड में जो आपको एरो दिख रहा है वहाँ पे आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसकी लिंक दे दूंगा, तो जिसमें आपको डिटेल में मालूम चल जाएगा कि Transport Allowance क्या है, कैसे कैलकुलेट होता है, कौन सी सिटीज़ ए वन ए सिटीज़ है, कौन सी सिटीज़ अदर सिटीज़ है। पहले हम ए वन या ए सिटीज़ के बारे में जानेंगे। For level 9 and above, grade pay 5400 and above. सबसे पहले हम लेवल 9 और उसके अबव, उसके ऊपर वाले जितने भी अधिकारी हैं उनकी बात कर लेते हैं। Transport Allowance in June 2021, इन अधिकारियों को जून 2021 में कितना Transport Allowance मिल रहा था वो जान लेते हैं पहले। 7200 Transport Allowance plus 1224 जो डी है उसके हिसाब से मिला था चौरासी सौ चौबीस रुपये, eight thousand four hundred twenty four rupees इनको मिल रहे थे। और अब हम जानेंगे जुलाई 2021 से इनको कितना TPTA Transport Allowance मिलेगा। Transport Allowance From July 2021, जुलाई 2021 से इनका Transport Allowance हो जाएगा बहत्तर से TPTA plus 2016। जैसे कि आपको पता है DA hike होगा, तो अकॉर्डिंग टू 28% हमने अज्यूम किया है, जो कि 28% से मिलेगा जुलाई में 101%, तो 9,216 रुपये इनका Transport Allowance हो जाएगा। और 792 रुपीज़ हाइक हो जाएंगे, यानी करीबन 800 रुपये इनका Transport Allowance है वो बढ़ जाएगा जुलाई 2021 से। फॉर लेवल 3 टू 8, जो जिनका ग्रेड पे 2000, 2400, 2800, 4200 या 4600 है, जिनका जो लेवल है वो 3 टू 8 है, तो उनका आप डिस्कस कर लेते हैं। Transport Allowance in June 2021, जून 2021 में इनको कुछ इस प्रकार से Transport Allowance मिल रहा था। 3600 Transport Allowance plus 612 DA 17% is equal to 4212, बयालीस सौ बारह रुपये इन्हें Transport Allowance मिल रहा था अभी तक।
Transport allowance from July 2021, जुलाई 2021 से इनका Transport Allowance बढ़ जाएगा और कितना हो जाएगा? छत्तीस सौ रुपये Transport Allowance हो जाएगा प्लस एक हज़ार आठ रुपये डीए के मिलेंगे, तो छियालीस सौ आठ रुपये इन्हें जुलाई 2021 से मिलना शुरू हो जाएंगे और करीबन चार सौ रुपये इनका Transport Allowance बढ़ जाएगा। अराउंड थ्री नाइन्टी सिक्स रुपीज़ इनका Transport Allowance हाइक हो जाएगा। For level one and two grade pay eighteen hundred and nineteen hundred, जिन भी कर्मचारियों का ग्रेड पे है अठारह सौ एंड उन्नीस सौ है और यदि उनकी बेसिक पे मूल वेतन चौबीस हज़ार दो सौ या उससे अधिक है तो उन्हें कुछ इस प्रकार Transport Allowance मिलेगा। TPTA इन जून 2021, जो उन्हें Transport Allowance जून 2021 को मिल रहा था वो कितना था? बयालीस सौ बारह रुपये, छत्तीस सौ प्लस छः सौ बारह रुपये जून 2021 तक उनको ये Transport Allowance मिल रहा था। Transport Allowance from July 2021, जो उन्हें Transport Allowance या परिवहन भत्ता जुलाई 2021 से मिलेगा वो कुछ इस प्रकार मिलेगा। छत्तीस सौ रुपये Transport Allowance प्लस एक हज़ार आठ रुपये डीए के मिलेंगे, तो टोटल मिलेंगे छियालीस सौ आठ रुपये, four thousand six hundred eight rupees और करीबन चार सौ रुपये इनका Transport Allowance बढ़ जाएगा। अब हम जान लेते हैं for level one and two grade pay eighteen hundred and nineteen hundred if basic pay is less than twenty four thousand two hundred. हम लेवल वन और टू की बात कर रहे हैं, यदि बेसिक पे मूल वेतन चौबीस हज़ार दो सौ या उससे कम है तो कितना Transport Allowance मिलेगा। TPTA इन जून 2021, इन्हें जो Transport Allowance मिल रहा था जून 2021 में वो कुछ इस प्रकार मिल रहा था, तेरह सौ पचास प्लस दो सौ तीस is equal to पंद्रह सौ अस्सी रुपये, करीबन पंद्रह सौ अस्सी रुपये इन्हें Transport Allowance मिल रहा था। Transport Allowance from July 2021, अब इन्हें जुलाई 2021 से कितना Transport Allowance मिलेगा? तेरह सौ पचास प्लस तीन सौ अठहत्तर यानी सत्रह सौ अट्ठाईस रुपये इन्हें Transport Allowance मिलेगा। जिन कर्मचारियों का level one and two grade pay अठारह सौ उन्नीस से है और जो बेसिक पे है, जो मूल वेतन है वो चौबीस हज़ार दो सौ से कम है तो, और डेढ़ सौ रुपये इनका Transport Allowance बढ़ जाएगा। अब हमने बात की ए वन और ए सिटीज़ की, अब हम अदर सिटीज़ की बात कर लेते हैं। अब ये अदर सिटीज़ की बात हो रही है। पहले हमने ए वन ए सिटीज़ की बात करी जिसमें अलग-अलग लेवल्स के हिसाब से, अलग-अलग ग्रेड पे के हिसाब से हमने उनका Transport Allowance देखा। अब यदि किसी की व्यक्ति की पोस्टिंग अदर सिटीज़ में है और उनका ग्रेड पे या जो लेवल है वो नाइन एंड अबव है तो उनका जो Transport Allowance बढ़ेगा वो करीबन चार सौ रुपये बढ़ेगा। मैंने दे, दे रखा है पूरी स्लाइड के अंदर, आप आराम से पॉज करके देख सकते हैं। फॉर लेवल थ्री टू एट, यदि किसी भी कर्मचारी का लेवल तीन से आठ तक है, ग्रेड पे दो हज़ार, चौबीस सौ, अट्ठाईस सौ, बयालीस सौ या छियालीस सौ है और उसकी पोस्टिंग यदि ए वन ए सिटीज़ में नहीं है, अदर सिटीज़ में है, तो उसका करीबन दो सौ रुपये Transport Allowance बढ़ेगा। टू हंड्रेड रुपीज़ हाइक होंगे, बढ़ोतरी दो सौ रुपये होगी। ये पूरा मैंने डिटेल में देख रखा है, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। For level one and two grade pay अठारह सौ एंड उन्नीस सौ वाले हैं और उनकी यदि बेसिक पे चौबीस हज़ार दो सौ या उससे अधिक, अधिक है तो उनका करीबन दो सौ रुपये Transport Allowance बढ़ेगा।
For level one and two जिनका ग्रेड पे 1800 एम 1900 है और यदि उनकी बेसिक पे 24,200 से कम है तो उनका Transport Allowance करीबन सौ रुपये बढ़ेगा। और पहले उनको एक हज़ार तिरपन रुपये Transport Allowance मिल रहा था, अब उन्हें ग्यारह सौ तिरपन रुपये TPTA या Transport Allowance मिलेगा। दोस्तों, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा एवं वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.